हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ किस तरीके से battery percentage को इनेबल कर सकते हैं मोटोरोला के डिवाइस में। और मेरे पास है Moto G9, ठीक है फ्रेंड्स, जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो आप इसका अनबॉक्सिंग से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे बड़े वाले चैनल पे देख सकते हैं, डीटेक साइट पे, और इसके और भी टिप्स एंड ट्रिक्स से रिलेटेड। लेकिन मैं इसमें बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से battery percentage को इनेबल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताऊंगा। इसमें और भी फीचर्स होते हैं जिसके बारे में भी बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट से। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक वीडियो के नीचे दिखेगा और लाइक का बटन भी दिखेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, तो आपको स्क्रॉल करना है और आपको फाइंड करना है नोटिफिकेशन। यहाँ पे battery दिखेगा, battery, इस पर क्लिक करना है। इस पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे ऊपर में दिखेगा, आप देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन दिखता है, battery सेवर। आप चाहे तो इसको भी इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। और ये इमरजेंसी में काम आता है, जैसे कि आपका battery बहुत कम है तो आपको उसको उस केस में यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरा आप देख सकते हैं यहाँ पे battery percentage शो नहीं हो रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ जूम करके। तो आप देख सकते हैं मेरा शो नहीं हो रहा है, बट आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है battery percentage का, और मैं इसको इनेबल कर दूँगा। तो आप देखिए मेरा यहाँ पे शो होना शुरू हो गया। तो गाइस, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया किस तरीके से battery percentage को इनेबल कर सकते हैं और साथ में पावर सेविंग मोड को भी इनेबल कर सकते हैं। उसके लिए मैंने अभी इनेबल नहीं किया है, तो मैं चलिए करके दिखा देता हूँ पावर battery सेवर को। तो इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे ये दिखेगा, इस पर इनेबल कर देना है। और यहाँ से एडजस्ट भी कर सकते हैं ये अपने हिसाब से कितने परसेंट पे आपका battery percentage मतलब इनेबल हो जाए। यहाँ पे शेड्यूल इसको बोलते हैं, शेड्यूल सेट कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे कोई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। कोई भी सवाल बवाल हो मन में आप कमेंट करना मत भूलिएगा। Bye bye.